हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ख़ास डिश जिसका नाम है रोज़ Coconut Laddu. मेरे वैलेंटाइन को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इसलिए मेरा तो इसे बनाना बनता है। आप भी इसे ज़रूर से ट्राई करें और अपने वैलेंटाइन के साथ इस दिन को स्पेशल बनाएं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, वैलेंटाइन स्पेशल nariyal k laddu बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 500 ग्राम नारियल का बुरादा, 250 ग्राम ये फीका मावा है जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है, और 250 ग्राम ही यहाँ पर हमने लिया है आगरे का पेठा जिसे भी हमने ग्रेट किया है। इन लड्डुओं में हम शुगर ऐड नहीं करेंगे। ये जो आगरे का पेठा है ना, बस इसी से इसमें मीठा हम करने वाले हैं। ये लिया है मैंने थोड़ा सा घी और कुछ ड्राई फ्रूट्स की कतरन है जो कि हम इसमें गार्निशिंग के लिए काम में लेंगे। साथ ही वाइट रोज़ एसेंस लिया है मैंने, ये इसमें ऐड करेंगे, और ये रेड फूड कलर। तो आइए इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले गैस की फ्लेम ऑन करेंगे, उस पर एक बर्तन रखेंगे और फिर ऐड करेंगे ये घी। अब घी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे ये मावा। पाँच मिनट मैंने इस मावे को भून लिया है और इस तरीके से भूनने से क्या होता है कि हमारे जो लड्डू हैं वो पाँच से छः दिन तक ख़राब नहीं होते हैं। अब बस यहाँ हम इसमें ऐड करेंगे नारियल, और नारियल ऐड करके हम इसे इस तरीके से चलाएंगे। धीरे धीरे चलाते हुए हमें करना क्या है कि इस मावे में इस नारियल के बुरादे को अच्छे तरीके से मिला लेना है और दो मिनट बाद में मावे को नारियल के साथ भूनकर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। बाकी सारे ingredients हम इसमें बाद में मिलाएंगे।
दस मिनट बाद में ये मिक्सचर जो था हमारा एकदम ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये जो हमने ग्रेटेड पेठा लिया था उसे, और सारी चीज़ों को अब अच्छे से हमें मिला देना है। पहले हमने पेठा इसलिए ऐड नहीं किया कि अगर गरम-गरम में हम ये डाल देते तो होता क्या कि ये जो पेठा है ना वो पतला हो जाता और अपना पानी छोड़ देता, इसलिए एकदम पूरा मिक्सचर जब ठंडा हो जाए तो हम इसे मिलाएंगे। अब पूरे को एक साथ मिक्स करके मैं आपको दिखाती हूँ। तीनों ही चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब यहाँ मैं ऐड करूँगी हमारा रोज एसेंस, सिर्फ दो बूंद, और फूड कलर। रोज एसेंस और फूड कलर ऐड करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हमें करना क्या है, बस इस मिक्सचर को इस तरीके से लेना है और इसके लड्डू बनाने हैं। मैं सारे लड्डू बनाकर आपको दिखाती हूँ। आप साइज़ किसी भी तरीके से रख सकते हैं, आपको पसंद हो तो, अदरवाइज़ ये जो साइज़ है देखो, ये इतनी साइज़ इसकी ठीक होती है।
बस।
ये सारे ही लड्डू इस तरीके से बनकर तैयार हुए हैं और साथ ही में मैंने ये प्लेट इस तरीके से तैयार करके रखी है। अब करना क्या है कि थोड़ा सा नारियल का बुरादा लेना है और एक एक करके इन लड्डुओं को इससे कॉट करना है। या आप स्टार्टिंग में बचा सकते हैं, अदरवाइज़ और ले सकते हैं। ये ऐसे कोट हो गया, देखें लग रहा है ना बहुत प्यारा सा। और इसे एक एक करके इस प्लेट में रखते चले जाएंगे। तो सारे मैं इस तरीके से रखकर आपको दिखाती हूँ। तो इस तरीके से वेलेंटाइन डे के इस मौके पर मैंने तो अपने वैलेंटाइन को खुश करने के लिए ये स्पेशल रोज़ Coconut Laddu बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें और अपने वैलेंटाइन को खुश करने का मौका ना छोड़ें। साथ ही वीडियो को लाइक करें, आपके अपने चैनल Sona's Healthy Kitchen को सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखें। Thank you.